बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको welcome करती हूँ Arshi Expert Dresses में। आज मैं एक ब्यूटीफुल स्लीव्स डिज़ाइन आपको सिखाऊंगी जिसे हम बेल स्लीव्स भी कहते हैं। इसके लिए पहले हमें सादी आस्तीन की cutting करनी पड़ती है। तो ये देखें, मैंने ये सादी स्लीव्स जो है वो cutting करके रखी हुई है। अब इसके बाद हम आगे अपनी डिज़ाइन के लिए कपड़ा cutting करेंगे। तो इसकी डिज़ाइन के लिए मैंने ये कपड़ा लिया है। तो बेल स्लीव्स की cutting हम शुरू करते हैं। तो बेल स्लीव्स के लिए जो डिज़ाइन बनती है नीचे बेल के शेप में, उसकी cutting का काम हम शुरू करते हैं। ये देखें, इसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है। बेल स्लीव्स की जो cutting होती है, स्लीव्स तो ऊपर सिंपल कट हो जाती है, इसके बाद जो डिज़ाइन बनती है उसके लिए इस तरीके से चौकोर कपड़ा ज़रूरी होता है। तो ये मेरे पास ये कपड़ा है, इसमें मैं दो स्लीव्स की मैं बेल cutting करूँगी। तो सबसे पहले इसको मैं इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी। ये देखें, इस तरीके से फोल्ड करके अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम काट देंगे। ये देखें, इस तरीके से ये हमारे पास चौकोर जो पीस है वो कपड़े का वो निकल आया है। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करके रखते हैं। ये देखें, इसमें हमारी दोनों स्लीव्स की बेल्स जो है वो cutting होंगी। अब इसका आसान तरीका ये है कि आप एक साइड पे स्लीव्स को इस तरीके से रखें। ये देखें, इस तरीके से स्लीव्स को रखेंगे, जितना ये हमारा हिस्सा होता है कफ का वो बिल्कुल इस तरीके से बराबर आना चाहिए। ये देखें, अब हम यहाँ से एक निशान लगा लेंगे। ये देखें, इस तरीके से हमने निशान लगाया है। ये निशान लगाने के बाद अब हम अपनी स्लीव्स की लंबाई रखेंगे। हमारी जो फुल स्लीव्स की लंबाई है वो तकरीबन है हमारी 23 की है। तो हम इसमें 1 इंच जमा करके 24 रखेंगे। ये देखिए, मैंने 24 का यहाँ पे निशान लगाया है।
अब हम इसको हटा देते हैं। हटाने के बाद अब हम यहाँ से गोल शेप में निशान लगाएंगे इस तरीके से। गोल शेप में निशान लगाने के बाद अब हम इसको cutting करेंगे। ये देखें, इस तरीके से ये cutting हो गया है। अब हम इस हिस्से को भी cutting करेंगे गोल शेप में। ये देखें इस तरीके से। अब ये चूंकि दो स्लीव्स के पीस हैं तो इसलिए मैं इसमें इसको अलग कर लेती हूँ। ये देखें इस तरीके से ये हमारा पीस जो है वो cutting हो गया है। ये देखें इस तरीके से ये खूबसूरत सा पीस हमारे पास cutting हो गया है। इसको हम अपनी स्लीव्स में इस तरीके से अटैच करेंगे। ये देखें इस तरीके से। ये थोड़ा हमने कपड़ा ज्यादा रखा था। सिलाई लगाने के बाद हम अपनी स्लीव्स की सेटिंग कर लेंगे। तो अब हम अपना stitching का काम शुरू करते हैं।
व्यूअर्स, ये स्लीव्स में जो नीचे का हिस्सा है वहाँ पे हम एक कट लगा लेते हैं। ये जो हमने पीस cutting करके रखा है इसमें जो ऊपर का हिस्सा है उसमें भी हम बीच में एक कट लगाएंगे और अब हम इस पीस को अपनी स्लीव्स में अटैच कर लेंगे। कट से कट को इस तरीके से रखेंगे मिला के।
ये देखें, इस तरीके से हमारी स्लीव्स में ये जो पीस है वो अटैच हो गया है। अब नीचे की साइड पे हम पतली ओटी कर लेते हैं। पतली ओटी करने का तरीका ये है कि आप पहले एक साइड इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई कर लें, फिर इसके बाद आप एक और सिलाई कर लें। ये देखें, मैं पहले एक इस तरीके से सिलाई करूंगी। एक साइड इस तरीके से फोल्ड करने के बाद अब हम इसको आसानी के साथ इस तरीके से मोड़ के इतनी पतली ओटी कर लेंगे।
ये देखें, इस तरीके से हमारी इतनी बारीक सी ओटी जो है वो हो गई है। ये सिल्क का कपड़ा है तो इसमें इस तरीके से ओटी करने से सफाई के साथ ओटी हो जाती है। ऐसी बारीक कॉटन में तो हम आसानी से कर सकते हैं, इसमें आप इस तरीके से करेंगे तो आसानी से आप फोल्ड कर सकते हैं, इतना पतला। व्यूअर्स, ये हमारी ओटी कंप्लीट हो गई है। अब हम थोड़ा इसको और खूबसूरती देने के लिए यहाँ पे रिबन का इस्तेमाल करेंगे। तो पहले बीच में सेंटर का निशान लगाऊंगी, इसको इस तरीके से फोल्ड करके, फोल्ड करने के बाद यहाँ हम सेंटर में निशान लगाएंगे। देखिए, ये हमारा निशान आ गया। ये बीच का निशान लगाने के बाद अब हमने ये दो रिबन के पीस लिए हैं, तो ये मैंने 16-16 इंच के दो पीस लिए हैं। ये देखें, ये दो मैंने पीस लिए हैं। इसको मैं दोनों को एक साइड पे इस तरीके से मैं क्रॉस में cutting मैंने किया इसको। अब मैं यहाँ से एक पीस लगाना शुरू करूँगी। ये जो हमारी बॉर्डर की पट्टी बनी हुई है इसके ऊपर हम लगाएंगे, आप यहाँ से भी लगा सकते हैं। तो मैं इसको पहले यहाँ से इस निशान तक सिलाई करूँगी। यहाँ से मशीन को रोक के इस तरीके से हम घुमाएंगे और फिर यहाँ से दूसरी सिलाई हम करेंगे। इसके बाद अब हम यहाँ से दूसरा पीस लगाना शुरू करेंगे यहाँ तक।
इसको भी हम यहाँ से घुमा के इस साइड पे सिलाई करेंगे। इस तरीके से हमारी इस यहाँ पे ये रिबन बनेगी। अब हम इसको एक नोट लगाएंगे। ये देखें, इस तरीके से नोट लगाने के बाद हम इसको इस तरीके से रिबन बांधेंगे कि इस तरीके से ये शेप बन जाए, जिस तरीके से हम गिफ्ट वगैरह पे लगाते हैं। ये देखिए, इस तरीके से मैंने बना लिया है। अब इसको और ज़्यादा खूबसूरती देने के लिए हम इस पे एक बटन लगाएंगे। बटन लगाने के साथ ये जो हमारा हमने नोट लगाई है वो भी अच्छे तरीके से ये टांके से बैठ जाएगा। ये देखें इस तरीके से। अब हम यहाँ पे बटन लगा के फिर अपनी स्लीव्स की फिटिंग की सिलाई करेंगे। इसके लिए पहले हम नीचे से सुई को इस तरीके से निकालेंगे। देखिए, अब हम इसको यहाँ से टांका लगा के बटन अटैच करेंगे। देखिए इस तरीके से छोटा सा टांका यहाँ से भी लें ताकि नोट जो है वो हमारी फिक्स हो जाए। देखिए इस तरीके से दो चार टांके ले लें और बटन को फिक्स कर दें। अब नोट लगा देंगे यहाँ से। देखिए इस तरीके से हमारी रिबन जो है, ये देखें इस तरीके से हमारा बटन लग गया है। अब हम अपनी फिटिंग की सिलाई करेंगे। फिटिंग की सिलाई करने से पहले हम ये थोड़ी सेटिंग कर लेंगे अपनी स्लीव्स की। थोड़ा सा बड़ा कपड़ा छोड़ा था हमने।
ये हम यहाँ से थोड़ा काट देते हैं और यहाँ से सिलाई शुरू करते हैं। यहाँ पे आके हम मशीन को रोकेंगे और यहाँ से इस तरीके से सिलाई देंगे। थोड़ा सा घुमाएंगे कपड़े को। यहाँ एक कट लगाएंगे, एक कट हम यहाँ लगाएंगे। अब इसको हम पलटाते हैं। ये देखें, इस तरीके से हमारी बेल स्लीव जो है वो तैयार हो गई है। पहनने में ये बहुत ही खूबसूरत लगती है, आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।